How to transfer files and videos and photos from laptop to pen drive. So यहाँ पर आज के वीडियो में इस मेथड एंड स्टेप को किस तरीके से अप्लाई करना है और LapTop To Pendrive में फाइल्स, Photos And Videos को ट्रांसफ़र करने का प्रोसेस किस तरीके से अप्लाई करना है। वेल, बेसिकली यहाँ पर आज का तो ये थोड़ा टॉपिक थोड़ा डिफरेंट है। लास्ट टाइम मैंने यहाँ पर कवर किया था कि मोबाइल टू Pendrive में किस तरीके से ट्रांसफ़र करना है, right. So if you guys are looking for that kind of video then you can check it out in my video sections. But अभी यहाँ पर मैं LapTop To Pendrive में अगर आपको कोई भी फाइल्स, Videos, Photos को ट्रांसफ़र करना है, so how you can do that. तो यहाँ पर जो टॉपिक है स्पेशली ओनली फॉर मैं न्यू यूज़र्स और बिगिनर्स के लिए मैं कंप्लीट कर रहा हूँ, जिन्होंने फर्स्ट टाइम अपने लाइफ में एक LapTop परचेस किया है। So at the time of the beginning उन्हें बिल्कुल भी यहाँ पर अवेयरनेस नहीं होता है कि मोबाइल टू Pendrive में या तो सॉरी LapTop To Pendrive में या तो Pendrive To Laptop में कोई भी फाइल्स, Photos And Videos को किस तरीके से ट्रांसफ़र करना है। So there is no need to worry about this. यहाँ पर मैं कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट है पहले मैं क्लियर करना चाहता हूँ। तो यहाँ पर जो Pendrive है, Pendrive में भी कई सारे टाइप्स के क्वालिटीज़ होते हैं। तो यहाँ पर कुछ Pendrive होते हैं जो एक तरीके से LapTop में जो ट्रांसफरिंग का प्रोसेस है उसका स्पीड भी यहाँ पर Pendrive के ऊपर डिपेंड करता है। अगर आप चीप क्वालिटी का Pendrive परचेस करेंगे तो उसमें आपको जो स्पीड है ट्रांसफरिंग का वो बहुत ही स्लो मिलेगा, इवन बीच में आधे ट्रांसफ़र पर ही ये फाइल आपका स्टक हो जाएगा। तो ये बात का आपको ध्यान रखना है कि जब भी आप एक Pendrive लो तो वो एक तरीके से O T G supported Pendrive होना चाहिए, because Pendrive ऐसे भी आते हैं जो ओ टी जी को सपोर्ट नहीं करते हैं। So keep in mind, specially beginners के साथ ये प्रॉब्लम होता है, because otherwise आप ऑनलाइन Pendrive ऑर्डर करेंगे बाद आपको ट्रांस परचेस करने के बाद जब आप उससे यूज़ करेंगे तब आपको पता चलेगा कि वो ओ टी जी सपोर्टेड नहीं है, या तो ट्रांसफरिंग का जो उसका प्रोसेस है, जो स्पीड है वो इतना फास्ट नहीं है। तो ये सब चीज़ें हमें यूज़ करने के बाद पता चलता है। तो जब भी आप एक Pendrive लो तो सबसे पहले जो उसका स्पेसिफिकेशंस हैं वो आपको पहले चेक इट आउट करना है। बट स्टिल अगर आपको और भी कुछ डाउट है और भी कुछ क्वेश्चन इसके related, so you guys can easily contact me on Facebook, Instagram और ट्विटर। तीनों का लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में दिया है, वहाँ पे आप डायरेक्ट मुझे डीएम कर सकते हैं, डायरेक्टली कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। वहाँ पर मैं 24 आवर एक्टिव रहता हूँ, बिकॉज यूट्यूब के कमेंट सेक्शन में मैं रिप्लाई ज़्यादा नहीं करता, मैं इतना ज़्यादा एक्टिव नहीं रहता हूँ। बट फेसबुक, इंस्टाग्राम और ट्विटर पर मैं 24 आवर एक्टिव रहता हूँ। तो उसमें अगर कुछ भी प्रॉब्लम होगा तो आप डायरेक्टली मुझे वहाँ पे डीएम कर सकते हैं, कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। तीनों का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया है।
तो अभी फ़िलहाल यहाँ पर मैं कुछ इंपॉर्टेंट स्टॉप यहाँ पर बताना चाहता हूँ। अगर आपको अपने Laptop टू Pendrive में या तो Pendrive टू Laptop में कोई भी फाइल्स को ट्रांसफ़र करना है तो दोनों का स्टेप एक ही है। सबसे पहले आपको दोनों को एक दूसरे से कनेक्ट करना होगा। बिना कनेक्ट किए आपका ट्रांसफरिंग का प्रोसेस यहाँ पर स्टार्ट ही नहीं होगा। तो यहाँ पर कनेक्ट करने के लिए Laptop टू मोबाइल में एकदम ईजी सा प्रोसेस है। सिंपल सा जो आपका ये पोर्ट है उसको अपने Laptop के यूएसबी पोर्ट से कनेक्ट करना है। तो लेट्स मैं इसे कनेक्ट कर लेता हूँ। जैसे आप कनेक्ट करेंगे तो आपके Pendrive में आपको एक लाइट ब्लिंक होगा। एज you can see यहाँ पर एक ब्लिंक होगा और साथ में आपके कंप्यूटर पे आपको ये वाला मैसेज आएगा। अगर ये वाला मैसेज नहीं आया that mean समझ लेना कि आपका Pendrive आपके Laptop से कनेक्ट नहीं हुआ। बट समटाइम्स ऐसा भी होता है कि यहाँ पर कनेक्ट हो जाता है बट स्टिल आपको ये मैसेज नहीं आता है। सो इन that case अगर आपको और भी कंफर्म करना है तो डायरेक्टली आपको अपने माई कंप्यूटर में जाना है, वहाँ पर आपको देखना है कि आपके यूएसबी Pendrive का जो नाम है वो आपके Laptop में शो कर रहा है कि नहीं। So let me show you that alternative method. तो इसके लिए आपको डायरेक्टली अपने सर्च बार में जाना है। अगर आपका विंडोज़ का Laptop है या एप्पल का है तो आपको डायरेक्टली सर्च बार में जाना है। यहाँ पर आपको अपना जो माई कंप्यूटर है वो आपको यहाँ पर ओपन करना है। तो जो भी आपने नाम अपने सेट किया है अपने माई कंप्यूटर वो आपको यहाँ पर ओपन कर लेना है। अगर आपका Pendrive आपके Laptop से कनेक्टेड है तो आपके Pendrive का नाम यहाँ पर आपको शो करेगा। तो यहाँ पर मैं step by step process cover करूँ because यहाँ पर अगर मैं कोई पॉइंट मिस आउट करूँगा तो आपको यहाँ पे समझ में नहीं आएगा। So keep in mind, okay. तो एज यू कैन सी यहाँ पर ये है मेरा यूएसबी Pendrive का स्टोरेज एंड ये है मेरे Laptop का इंटरनल स्टोरेज। तो इसको तो आपको स्किप करना है। तो यह भी ये कनेक्टेड हो गया, that means दोनों एक दूसरे से यहाँ पे कनेक्टेड हो गया है। तो यहाँ पर कनेक्टिंग का जो प्रोसेस है वो यहाँ पे कंप्लीट हो गया है। अभी डायरेक्टली आपको Laptop टू Pendrive में यहाँ पर आपको फाइल्स, Photos And Videos को ट्रांसफ़र करना है। तो पहले मैं आपको वीडियो फाइल्स को ट्रांसफ़र करके बताता हूँ, उसके बाद Photos को मैं ट्रांसफ़र करके बताता ताकि दोनों सिस्टम आपको ईजिली समझ में आएगा। इवन मैं उसके बाद जब यूएसबी पोर्ट को, यूएसबी पोर्ट में मैं आपको दिखाऊंगा भी कि वो फाइल मैंने कहाँ पे स्टोर किया है। So don't worry about this, जिससे कि आपका डाउट ईजिली क्लियर हो जाएगा। तो सबसे पहले आपको अपने Laptop टू Pendrive में अगर कोई भी फाइल्स को ट्रांसफ़र करना है तो इसके लिए आपको अपने सबसे पहले अपने इस माई कंप्यूटर के ऑप्शन में जाना है, जो भी आपने नाम यहाँ पे सेट किया है लाइक this. And उसके बाद यहाँ पर आपको उस फोल्डर में जाना है जिसमें से आपने कोई भी वीडियो या फोटो को जहाँ पे आपने सेव करके रखा है अपने माई कंप्यूटर में। तो अ, अगर आपने कोई डाउनलोड किया इंटरनेट से तो आपको डाउनलोड वाले फोल्डर में जाना है। अगर आपने कोई फाइल यहाँ पर क्रिएट किया है जिसमें आपने कुछ Videos And Photo को सेव करके रखा है एक अल्टरनेटिव फाइल में, तो वो आपको यहाँ पर ओपन कर लेना है। तो मेरे केसेस में यहाँ पे एक डॉक्यूमेंट्स का एक फोल्डर है जिसमें मैंने यहाँ पर कई सारे Videos And Photos को सेव करके रखा है। तो यहाँ पर मैं कोई भी एक रैंडम सा इमेज लूँगा, कोई एक रैंडम सा वीडियो लूँगा, तो वीडियो और इमेजेस पे बिल्कुल भी मत जाना, because just ये एक ट्रायल पर्पस के लिए आपको शो करने के लिए कि Photos And Videos को किस तरीके से ट्रांसफ़र करना है। तो यहाँ पे मेरे पास कुछ ज़्यादा इमेजेस नहीं है तो मैं कोई भी एक रैंडम सा इमेज लूँगा, उसको मैं ट्रांसफ़र करके बताऊँगा एंड Videos को भी। सो लेट्स एग्जाम्पल यहाँ पर मैं सबसे पहले एक वीडियो ले लेता हूँ।
तो लेट्स एग्जांपल इसमें इस एक इस फोल्डर में जाता हूँ और आप उस कोई भी फोल्डर में जा सकते हैं जिसमें भी आपने वीडियो को स्टोर करके रखा है ताकि वो आपको ईजिली समझ में आ जाए। तो मेरे केसेस में ये एक वीडियो है, एज यू कैन सी मैंने एक यहाँ पर वीडियो कवर किया था, link Aadhaar card to PAN card stylish you. Okay, तो इस वीडियो को मैं Laptop टू Pendrive में ट्रांसफ़र करूँगा। तो अब इसको ट्रांसफ़र करने का दो ऑप्शन है, यानी कि कॉपी करने का। एक तो आप अपने माउस पे राइट क्लिक कर सकते हैं, राइट क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पर एक कॉपी का ऑप्शन आ जाएगा, एज यू कैन सी आप डायरेक्टली यहाँ पे टैप कर सकते हैं। अदरवाइज एक और अल्टरनेटिव है, आप डायरेक्टली अपने कीबोर्ड का भी यूज़ कर सकते हैं। जस्ट आपने माउस को यहाँ पे लेके जाना है, ऐसा ऐसा ये एरो को लेके जाना है, उसके बाद इंटर मारना है एंड then उसके बाद अपने कीबोर्ड पे जाना है एंड कंट्रोल एंड सी करना है। कंट्रोल एंड सी कमांड है वीडियो को कॉपी करने का। सो, इसकी यह, यह वीडियो यहाँ पे कॉपी हो गया। अब उसके बाद डायरेक्टली आपको जाना है बैक, बैक जाके आपको जाना है अपने माई कंप्यूटर के ऑप्शन में, या तो इस यूएसबी, ये जो यूएसबी स्टोरेज है ये Pendrive है, इसमें आपको ट्रांसफ़र करना है। तो डायरेक्टली आपको इस पर टैप करना है एंड उसके बाद आप चाहे तो एक अल्टरनेटिव एक नया फोल्डर आप यहाँ पे क्रिएट कर सकते हैं, ताकि वीडियो का एक अलग फोल्डर होगा, फोटो का एक अलग फोल्डर होगा, तो आपको फाइंड आउट करने के लिए ईजी पड़ेगा। तो अभी यहाँ पर मैं वीडियो को ट्रांसफ़र कर रहा हूँ, तो मैं यहाँ पर एक वीडियो का फोल्डर है मेरे पास, as you can see video transfer, ये एक फोल्डर है, तो इसमें मैं इसको ट्रांसफ़र कर दूंगा। एंड देन उसके बाद इसके पेस्ट करने के लिए, यहाँ पर वीडियो को ट्रांसफ़र करने के लिए आप यहाँ पर माउस पे राइट क्लिक करके पेस्ट का ऑप्शन चूज़ कर सकते हैं। अदरवाइज आप अपने कंप्यूटर पे जो डायरेक्टली आपको कंट्रोल और V, as you can see control and V, ये आपको पेस्ट कर देना है। तो उसके बाद जो वीडियो है वो यहाँ पर ट्रांसफ़र होना स्टार्ट हो जाएगा। एज यू कैन सी ये Laptop टू Pendrive में ट्रांसफ़र हो रहा है and now as you can see ये वीडियो यहाँ पर ट्रांसफ़र हो गया है। इजंट इट कूल? चाहे तो मैं एक बार आपको फिर से एक बता देता हूँ। ओके, लेट्स ये वीडियो तो सेम ऐसे ट्रांसफ़र करना। अब लेट्स से एग्जांपल मैं फ़ोटो को ट्रांसफ़र करता हूँ, तो फोटो ट्रांसफ़र करने के लिए भी फिर से आपको उसी फोल्डर में जाना है जिसमें आपने फ़ोटो को रखा है अपने कंप्यूटर में, यानी कि Laptop में, और उसको आप Pendrive में ट्रांसफ़र करना चाहते हैं। तो मेरे केसेस में यहाँ पर मैं एक ये नेचर का इमेज ले लेता हूँ, एज यू कैन सी ये नेचर का। फिर से इसको कॉपी करना है, कॉपी करने के लिए फिर से आप चाहे तो माउस पर राइट क्लिक करके शॉर्ट यूज़ कर सकते हैं, बट मेक श्योर कि आप यहाँ पर माउस को अवॉइड ही करें, बिकॉज कंप्यूटर में आपको Laptop का जो कीबोर्ड स्किल्स है, कीबोर्ड का शॉर्ट कीज़ है, वो आपको जानना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। माउस को आप बेसिकली अवॉइड ही करें। बट यहाँ पर फिर मैं तो ऑलरेडी ये सब चीज़ में एक्सपीरियंस हूँ, डायरेक्टली मैं यहाँ पर शॉर्ट यूज़ करूँगा, कॉपी कर लेता उसको। एंड देन उसके बाद फिर से आपको जाना है अपने यूएसबी के फोल्डर में, यानी Pendrive में, और उसके बाद यहाँ पर टैप करके इसको भी मैं उसी वीडियो के फोल्डर में ट्रांसफ़र करूँगा ताकि फाइंड आउट करने के लिए ईजी पड़ेगा।
तो लेट्स अब मैं चाहता हूँ इसको फोटो में भी ट्रांसफ़र कर सकता हूँ, बट फिलहाल अभी आपको दिखाना भी है तो इसलिए मैं इसको भी वीडियो में ट्रांसफ़र कर सकता हूँ। It's all up to you, आप कहाँ पे भी इसको ट्रांसफ़र कर सकते हैं। एंड नाउ उसके बाद आपको यहाँ पे पेस्ट कर देना है माउस पर राइट क्लिक करके, just like this. And now as you can see ये रहा वीडियो और ये रहा जो हमारा फो, फोटो था, यानी कि जो भी हमारा इमेजेस था वो यहाँ पर शो कर रहा है, as you can see. So it's completely simple, right. अब यहाँ पर एक और फोटो को मैं आपको ट्रांसफ़र करके दिखाता हूँ। तो फिर से मैं डॉक्यूमेंट्स के फोल्डर में जाऊँगा और यहाँ पर ये एक और नेचर का इमेज है। बेसिकली जो मैंने ट्रांसफ़र किया था ये एक वीडियो इमेज था, वीडियो था जो कि नेचर का था, बट यहाँ पर ये इमेजेस है, इसको मैं ट्रांसफ़र कर दूँ। ट्रांसफ़र करने के इस पर इस पर एक बार क्लिक करना है, माउस पे राइट क्लिक, देन इसके बाद यहाँ पर कॉपी कर लेना है। फिर उसके बाद फिर से आपको माई कंप्यूटर के ऑप्शन में जाना है, यहाँ पर आपको Pendrive में जाना है, Pendrive में उस फोल्डर में जाना है जिसमें आप ट्रांसफ़र करना चाहते हो, तो इसको भी मैं वीडियो में ट्रांसफ़र में करूँगा और उसके बाद यहाँ पर इसको पेस्ट कर दूंगा। सिंपली कंट्रोल वी प्रेस करके या तो डायरेक्टली माउस पे राइट क्लिक करके पेस्ट कर देना है। तो इमेजेस यहाँ पर आ गया है एज यू कैन सी. तो यहाँ पर मैंने टोटल तीन ये, ये दो वीडियो सेंड किया है मैंने, ये दो वीडियो है एंड नाउ ये लास्ट का फोटोज है, यानी कि इमेजेस है, लाइक दिस. तो ये था एक सिंपल सा स्टेप। और जैसे ट्रांसफरिंग का प्रोसेस हो जाएगा पूरा ऑल होगा तो डायरेक्टली आपको अपना पैन कार्ड इस तरीके से हल्के मूव से रिमूव कर लेना है। बट यहाँ पर Pendrive रिमूव करने का भी एक ऑप्शन है, बिकॉज अगर आप ऐसा डायरेक्टली प्रेशर से आप निकालेंगे तो कहीं ना कहीं पोर्ट का यहाँ पर लॉस होगा, आपके Laptop का जो पोर्ट है वो भी डैमेज हो सकता है और जो आपका Pendrive का पोर्ट है वो भी एक तरीके से डैमेज होता है, भले कितना भी उसका कैपेसिटी हाई हो। तो मेक श्योर जब भी आप पोर्ट यहाँ पर इंसर्ट भी करो तो एकदम स्मूथली करना है हल्के हैंड से, एंड अगर आप रिमूव भी करो तो मेक श्योर आप अपने माउस को एकदम हल्के से ऐसा प्रेस करके बैक बैक करके रिमूव करना, अदरवाइज आप एक रॉन्ग तरीका यूज़ करेंगे तो यहाँ पर आपका दोनों का पोर्ट भी ख़राब हो सकता है। तो जैसे आपका ट्रांसफरिंग का प्रोसेस हो जाएगा तुरंत ही आपको अपना Pendrive यहाँ से रिमूव कर लेना है और यहाँ पर Pendrive में ये जो हमारा फाइल है, Photos एंड Videos है, वो यहाँ पर ट्रांसफ़र हो गया है। तो बस इसी तरीके से आपको Laptop to Pendrive में वीडियो, फोटो एंड फाइल्स को ट्रांसफ़र करना है using this simple step. But still अगर आपको कुछ भी क्वेश्चन है, कुछ भी डाउट है, you guys can easily contact me in Facebook, Insta and Twitter account without any hassle. Thanks for watching, have a good day, peace out.